हेलो दोस्तों, तो आज हम सीखने वाले हैं कि आप फास्टेस्ट और ईजीएस्ट मेथड में जो है पिलो कैसे क्रिएट कर सकते हैं या कोई क्वेश्चन है वो कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए हम सीधा यहाँ पे एक कोई भी स्क्वायर, रेक्टेंगल या जिस भी शेप का आपको पिलो या कुछ भी बनाना है वो आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो ये मैंने ले लिया शेप। अब मैं इसमें क्या है सब डिविजन्स ऐड कर दूंगा यहाँ पे। तो मैं इसके सब डिविजन्स ऐड करने वाला हूँ। तो एटलीस्ट विड्थ में हम दे देते हैं अप्रॉक्स टेन, डेप्थ में टेन, हाइट में सिक्स दे देते हैं। तो ये हमने एक रेक्टेंगल जो है क्रिएट कर लिया जिसमें हमने सब डिविजन्स दे दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम जाएंगे एफएक्स में, एफएक्स में जाके इसको सिलेक्ट रखेंगे और यहाँ पे जाएंगे n cloth and create a n cloth, इसको यहाँ सिलेक्ट कर देंगे। तो ये हमने सिलेक्ट कर दिया। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आउटलाइनर में न्यूक्लियस और एनक्लोथ, ये दो चीज़ यहाँ पे आ गई हैं। तो अभी मैं इसको ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करता हूँ, एट्रीब्यूट एडिटर में जाता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास ये एनक्लोथ शेप वन आ जाएगी। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, हमें प्रेशर में जाना है। तो हमें प्रेशर इसमें हम लगाते हैं पॉइंट सेवन जनरेट करता हूँ और उसके बाद हम न्यूक्लियस में आ जाएंगे। यहाँ पे हमारे पास ग्रेविटी का ऑप्शन होता है, तो मेरे को अभी ग्रेविटी नहीं चाहिए तो मैं अभी इसको ज़ीरो कर देता हूँ। और हम जो है इसको अभी एक बार प्ले करके देखते हैं। तो देख पा रहे हैं ये हमारा ये कुशन हमारा रेडी हो गया है। तो मैं क्या करूँगा, मैं जैसे मेरे को ये शेप एक्चुअली मैं उसी फ्रेम पे रुका हूँ जिस पे मेरे को एक अच्छी शेप जो है पिलो की वो मिल गई है। तो अब इसके लिए मैं क्या करूँगा, एडिट में जाऊँगा, एडिट में जाके डिलीट बाय टाइप में हिस्ट्री कर दूँगा। तो उससे क्या होगा, अब जब मैं इसको दोबारा प्ले करूँगा तो जो एफेक्ट्स है एनक्लोथ का वो एफेक्ट्स जो है इस पे से रिमूव हो गया है। तो मेरे को एक प्लेन ज्योमेट्री मिल गई है यहाँ पे पिलो की। अब मैं इसको थ्री प्रेस करके देखता हूँ एक बार, तो ये हमारा पिलो यहाँ पे क्रिएट हो गया है। और इसमें क्या अमेंडमेंट कर सकते हैं हम, जो इसके एजेस हैं इनको सिलेक्ट कर लेते हैं।
फोर प्रेस करके मैं देख लेता हूँ कि ऊपर वाले सारे एजेस सिलेक्ट हो गए या नहीं हो गए, हो चुके हैं। तो ऐसे ही एक नीचे वाले एजेस भी सिलेक्ट कर लेते हैं। फाइव प्रेस कर लेता हूँ देखने के लिए। तो मैं फिर से फोर फोर प्रेस करके देख लेता हूँ कि मैंने सारे जो एज हैं वो सिलेक्ट कर लिए हैं। मैं वापस फाइव प्रेस शेडिंग मोड पे आ जाता हूँ। अब मैं क्या करूँगा इसको, अब मैं इसको यहाँ से सिंपल इनको बेवल कर दूँगा। अब मैं अब मैं यहाँ पे फ्रैक्शंस यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ कि मेरे को कितना डिस्टेंस चाहिए इसमें। तो मैं कंट्रोल और मिडल माउस से इसको ड्रैग कर सकता हूँ, तो मेरे को प्रिसाइजली एक यहाँ पे जो है कंट्रोल मिल जाता है कि मैं मिनिमम वैल्यूज़ पे भी यहाँ पे वर्क कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं आ गया हूँ। अब मैं यहाँ से ऑब्जेक्ट मोड में जाता हूँ। अब यहाँ से ऑब्जेक्ट मोड में जाने के बाद मैं इसके फेसेस सेलेक्ट कर लूँगा। ये मैंने फेसेस इसके सेलेक्ट कर लिए हैं यहाँ पे। फोर प्रेस कर लेते हैं दोबारा कंफर्म करने के लिए। तो हमारे सारे फेसेस सेलेक्ट हो गए हैं। वापस से मैं शेडिंग मोड में आ जाता हूँ फाइव प्रेस करके। अब क्या है, यहाँ पे मैं इसको एक्सट्रूड करूँगा और थिकनेस दे देते हैं थोड़ी सी। तो हमने थिकनेस दे दी यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू की। अब इसको वापस से ऑब्जेक्ट मोड में चले जाते हैं। अब जो है थ्री प्रेस करके इसको स्मूथ करके देखते हैं, तो ये हमारा पिलो जो है वो क्रिएट हो गया है।
तो अब सिंपली हमें क्या करना है, मैं वापस से फर्स्ट पे जाऊँगा। तो अब यहाँ पे जाऊँगा, यहाँ से मॉडलिंग, मॉडलिंग में मैश, मैश के अंदर यहाँ पे मैं इसको मैश स्मूथ कर दूँगा। तो मेरे को ये फर्स्ट इसमें ही काफ़ी स्मूथ मिल गया, हाई पॉली। तो बस यहाँ पे ये हमारा जो पिलो है, ऑब्जेक्ट है, वो हमारा क्रिएट हो गया है। तो मैं इसको कहीं पे भी यूज़ कर सकता हूँ, कैसे भी। होप सो गाइज आपको ये अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, फॉलो करें एंड सब्सक्राइब करें।